हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल SK Technology 30 पे। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Delhi subordinate service selection board यानी DSSSB के न्यू रिक्रूटमेंट के नोटिफिकेशन के बारे में, क्या क्वालिफिकेशन रखा गया है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, फुल डिटेल से कवर करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि सभी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली इसका ऑफिशियल notification download करके उसे अच्छे से रीड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम यहाँ पर DSSSB के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पेज पर हैं। यहाँ पर इसे जारी किया गया है 12 मई 2021 को। यहाँ पर केवल आप इसे ऑनलाइन के माध्यम से अप्लाई कर पाएंगे। इसे आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे 25 मई 2021 से और लास्ट डेट की बात करें तो 24 जून 2021 तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर नीचे देख लेते हैं कौन कौन से पोस्ट पर यहाँ पर वैकेंसी आउट की गई है, कितने पोस्ट पर वैकेंसी आउट की गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पोस्ट कोड दिया गया है और यहाँ पर पोस्ट का नेम दिया गया है, यहाँ पर डिपार्टमेंट का नेम दिया गया है, कौन से ग्रुप की यहाँ पर वैकेंसी है और आपको यहाँ पर कितना ग्रेड पे दिया जाएगा। यहाँ पर कैटेगरी वाइज भी पोस्ट डिवाइड किया गया है। यहाँ पर टोटल कितनी वैकेंसीज है आपको यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर सबसे पहले ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यहाँ पर हिंदी के लिए दिया गया है, टीजीटी के लिए, तो यहाँ पर आप चेक कर लीजिएगा मेल फीमेल यहाँ सबके लिए यहाँ पर अलग अलग यहाँ पर सब्जेक्ट में ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यहाँ पर टीजीटी के लिए वैकेंसी दी गई है। तो आप इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके यहाँ से चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर लगभग 6000 के आसपास यहाँ पर टीजीटी के लिए वैकेंसी आउट की गई है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर असिस्टेंट टीचर प्राइमरी के लिए यहाँ जो वैकेंसी आउट की गई है, आप यहाँ पर इसे भी चेक कर लीजिएगा। नर्सरी के लिए यहाँ पर असिस्टेंट टीचर नर्सरी के लिए भी वैकेंसी आउट की गई है, एलडीसी के लिए वैकेंसी आउट की गई है, काउंसलर के लिए और यहाँ पर हेड क्लर्क के लिए और यहाँ पर असिस्टेंट टीचर और यहाँ पर पटवारी के लिए वैकेंसी आउट की गई है। असिस्टेंट टीचर यहाँ पर प्राइमरी के लिए और पटवारी के लिए भी यहाँ पर वैकेंसी आउट की गई है। यहाँ पर लगभग 7000 के आसपास यहाँ पर वैकेंसी आउट की गई है। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसका Official Website दिया गया है, यहाँ पर विजिट करके यहाँ से आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे देख लेते हैं इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। यहाँ पर ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर में अप्लाई करने के लिए, टीजीटी में अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपके पास क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो सबसे पहले इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास बीए होना चाहिए। जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई करना चाहते हैं उस सब्जेक्ट में आपके पास बीए बैचलर डिग्री आपकी होनी चाहिए मिनिमम पैंतालीस मार्क, पैंतालीस परसेंट मार्क के साथ। और यहाँ पर प्लस आपके पास बीएड भी होना चाहिए, यहाँ पर बीएड भी होना चाहिए और प्लस यहाँ पर सीटेड यहाँ पर क्वालिफाई होना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई करना चाहते हैं उस सब्जेक्ट में आपके बीए होना चाहिए और प्लस बीएड होना चाहिए और सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसी प्रकार आप यहाँ पर टीजीटी के लिए अलग-अलग सब्जेक्ट में आप यहाँ पर चेक कर ले सकते हैं। और यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। यहाँ पर पे स्केल की बात करें तो यहाँ पर छियालीस हज़ार ग्रेड पे पे आपको यहाँ पर पे स्केल आपका रहेगा। यहाँ पर ग्रुप बी की आपकी यहाँ पर नॉन गजेटेड यहाँ पर आपकी वैकेंसीज है।
एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर मैक्सिमम एज बत्तीस ईयर्स रखी गई है। यहाँ पर एज में छूट भी दिया जाएगा। गवर्नमेंट के रूल के अनुसार S C S T candidate को पाँच ईयर्स की और ओबीसी कैंडिडेट को यहाँ पर तीन ईयर्स का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को यहाँ पर दस ईयर्स का एज में छूट दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर टीजीटी के लिए अलग अलग यहाँ पर सब्जेक्ट में मेल फीमेल के लिए यहाँ पर वैकेंसी आउट की गई है। आप यहाँ पर चेक कर लीजिएगा, सभी का क्वालिफिकेशन आप चेक कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम यहाँ पर नीचे देख लेते हैं। यहाँ पर असिस्टेंट टीचर नर्सरी में अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर आपके पास ट्वेल्थ का यहाँ पर सर्टिफिकेट होना चाहिए मिनिमम पैंतालीस परसेंट मार्क के साथ, और आपके पास यहाँ पर डिप्लोमा होना चाहिए, या तो आपके पास यहाँ पर नर्सरी टीचर यहाँ पर एजुकेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए, एनटीटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, या तो अगर आपने बीएड किया है नर्सरी से तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में आपको यहाँ पर हाई स्कूल में आपका हिंदी सब्जेक्ट होना कंपलसरी है, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर भी कोई आपको इससे कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। यहाँ पर पे स्केल की बात करें तो यहाँ पर आपका बयालीस हज़ार ग्रेड पे पे आपका यहाँ पर रहेगा। यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर मैक्सिमम एज तीस ईयर्स रखी गई है। यहाँ पर भी आपको गवर्नमेंट के रूल के अनुसार एज में छूट दिया जाएगा। तो चलिए अब यहाँ पर हम नीचे देख लेते हैं एलडीसी के लिए क्या क्वालिफिकेशन रखा गया है। तो एलडीसी में अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपका टेंथ पास आउट होना कंपलसरी है और साथ में यहाँ पर आपकी जो कंप्यूटर पे है यहाँ पर टाइपिंग स्पीड टेस्ट भी लिया जाएगा। यहाँ पर 35 वर्ड पर मिनट यहाँ पर इंग्लिश में आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए, या तो हिंदी में यहाँ पर 30 वर्ड पर मिनट यहाँ पर आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर बात करें यहाँ पर ग्रेड पे की, तो यहाँ पर आपकी उन्नीस हज़ार ग्रेड पे आपकी रहेगी। एज लिमिट की बात करें तो अट्ठारह से सत्ताईस ईयर्स, यहाँ पर मिनिमम एज अट्ठारह ईयर्स और मैक्सिमम एज यहाँ पर सत्ताईस ईयर्स रखी गई है। काउंसलर में अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपके पास बैचलर की डिग्री होनी चाहिए साइकोलॉजी से या अप्लाइड साइकोलॉजी से, और यहाँ पर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होना चाहिए काउंसलिंग साइकोलॉजी, और यहाँ पर आपके पास एक ईयर्स का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। जो जो यहाँ पर फील्ड दिया गया है उस फील्ड में अगर आपके पास किसी भी फील्ड में आपके पास एक ईयर्स का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और साथ में यहाँ पर आपको हिंदी सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, यहाँ पर सेकेंडरी अनवर्ड में आपको सेकेंडरी में यहाँ पर हिंदी होना चाहिए सब्जेक्ट, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर डिजायरेबल में मांगा गया है एम फिल इन क्लिनिक साइकोलॉजी में अगर आपके पास है तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा, और यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। तो यहाँ पर ग्रेड पे की बात करें तो यहाँ पर बयालीस हज़ार ग्रेड पे रखा गया है। यहाँ पर आपकी मैक्सिमम एज यहाँ पर तीस ईयर्स रखी गई। असिस्टेंट टीचर प्राइमरी में अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपके पास ट्वेल्थ पास आउट आपके होने चाहिए मिनिमम पचास परसेंट मार्क के साथ, और यहाँ पर दो ईयर्स का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं एलिमेंट्री एजुकेशन। यहाँ पर अगर आपने डीएलएड किया है या तो बीएलएड किया है या तो बीटीसी किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर बीएड वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं प्राइमरी टीचर के लिए। तो यहाँ पर उसके साथ आपके पास सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए। सीटेट अगर आप क्वालिफाई है तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं। यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं रखा गया है। यहाँ पर ग्रेड पे की बात करें तो बयालीस हज़ार ग्रेड पे यहाँ पर आपको रखा गया है। यहाँ पर एज तो मैक्सिमम एज यहाँ पर तीस ईयर्स रखी गई है। गवर्नमेंट के रूल के अनुसार यहाँ पर भी आपको एज में छूट दिया जाएगा। नीचे अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर हेड क्लर्क के लिए। तो यहाँ पर हेड क्लर्क में अप्लाई करने के लिए आपके पास बैचलर की डिग्री होनी चाहिए और यहाँ पर कंप्यूटर प्रोफेंसी होनी चाहिए। यहाँ पर ग्रेड पे यहाँ पर छियालीस हज़ार रखा गया है और यहाँ पर मैक्सिमम एज तीस ईयर्स होनी चाहिए। तो चलिए अब हम यहाँ पर नीचे बात कर लेते हैं पटवारी के लिए। तो पटवारी में अप्लाई करने के लिए आपके पास क्वालिफिकेशन यहाँ पर जो रखा गया है ग्रेजुएशन ग्रेजुएट आपके पास होना चाहिए। अगर आप ग्रेजुएट है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर डिजायरेबल में मांगा गया है प्रोफेंसी इन कंप्यूटर या तो वर्किंग नॉलेज ऑफ हिंदी या तो उर्दू का आपको नॉलेज होना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर पटवारी के लिए यहाँ पर 21 से 27 ईयर्स आपकी एज लिमिट रखी गई है। तो चलिए अब हम यहाँ पर फीस पेमेंट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जनरल कैंडिडेट को यहाँ पर सौ रुपये का फ़ीस पेमेंट करना होगा। अगर आप S C S T candidate है या पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो आपको कोई भी यहाँ पर फीस पेमेंट नहीं करना होगा। या आप अगर वुमेन कैंडिडेट है, किसी भी कैटेगरी से अगर आप वुमेन कैंडिडेट है तो भी आपको यहाँ पर कोई भी फीस पेमेंट नहीं करना होगा। आप इसमें ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप दिल्ली के डोमिसाइल कैंडिडेट होंगे तभी आपको यहाँ पर एज में छूट दिया जाएगा, या तो आपके पास सेंट्रल का सर्टिफिकेट होगा तब आपको यहाँ पर एज में छूट दिया जाएगा। यहाँ पर नीचे अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर सिलेक्शन मोड की। तो यहाँ पर आपका टीयर फर्स्ट और टीयर टू का आपका एग्जाम लिया जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपका सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पर आपका सिलेबस के बारे में नीचे यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर पीडीएफ को डाउनलोड करके चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर सिलेबस के बारे में सभी नॉलेज यहाँ पर दिए गए हैं, आप यहाँ पर से चेक कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही यूजफुल वीडियो लेकर मैं आती रहती हूँ। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।